दोस्तो सब्सक्राइब करें हमारे यूटूब चेनल को और बेल आइकन को दबाएं लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हलो दोस्तो स्वागताव सभी का आज किस वीडियो में आज की वीडियो में हम बात करेंगे महिंद्रा एक्सवी 3 डॉलो के यूटुआ के बारे में कंपनी जल्दी ही इस गाड़ी का अलेक्ट्रीक वर्जन लाउज करने वाली है और इस काड़ी को होने वाले ओटो एक्सव में अंदर सोकेस किया जाएगा तो चलिए दोस्तों वीडियो को जल्दी से शुरू करते हैं और जान लेते हैं इस गाड़ी में आपको क्या-क्या मिलने वाला है और इस गाड़ी का मुकाबला किन-किन गाड़ी उसे होने वाला है तो वीडियो को जल्दी से सुरू करते हैं और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आएं तो मैं आप लोग से रिक्वेस्ट करूँगा आप हमारे चैनल को सस्काइब करें इस तरह की ओटो मुबैल से चुड़ी जान करी और इस तरह के अपडेट हम आपके लिए लेकर आते अगर दोस्तों हम इस गाड़ी के बारे में बात करें तो यहां पर आपको वही डिजाइन मिलने वाला जो रेगुलर आपको एक्सवी 3W देखने को मिलती है उसी डाइप कर डिया आपको एलेक्ट्री वीकल का देखने को मिलेगा थोड़े बहुत माइनार चैंज कर दिये अगर हम इस गाड़ी के इंटिरियर की बात करें तो यहां पर भी आपको कोई ज़्याधा चैंजस देखने को नहीं मिलेंगे छोटे मोटे चैंजस देखने को मिल सकते हैं दोस्तों अगर हम महिंदरा एक्सवी 3W के इंजन स्पेसिफिकेशन के बारे में बात करें तो यहा अगर हम पावर फीगर की बात करें तो यहां पर आपको 130 HP मतलब की 130 HP की पावर देखने को मिलेगी तो अगर अगर मैं इस fue की कोड़नेम की बात करें तो इस SUV का Code Name है S210 और एकर इसका नाम है EXUV-3W अगर हम इस SUV के Charger की बात करें तो यहाँ पर आपको AC Normal Charger भी देखने को मिलेगा और DC Fast Charger भी आपको देखने को मिलेगा जिस तरह की आपको Tata, Nexon के अंदर Normal Charger और Fast Charger दिया गया है उसी तरह से आपको इस घाड़ी के अंदर भी Normal Charger और Fast Charger वाला सिस्टम देखने को मिलेगा दोस्तो अगर हम इस SUV के Launch Date की बात करें तो महिंदरा ने Confirm किया है कि इस SUV को अगले साल मतलब की 2021 के अंदर Launch किया जाएगा और अगर इसकी Expected Prices के बारे में बात करें तो 15-17 लाग रुबे के बीच में इस घाड़ी की Price हो सकती है अब बात करते हैं इस घाड़ी का Competition कौन-कौन सी घाड़ी उसे होने वाला है तो इस घाड़ी का Direct Competition होगा Tata की Nexon EV जिसको की Launch किया जाने वाला है और जो MG की ZS EV है उस घाड़ी के साथ भी इस घाड़ी का Competition होगा और Hyundai की कोना है उस घाड़ी के साथ भी इस घाड़ी का Competition होगा तो दोस्तों आज के वीडियो में बस यही था महिंद्रा XUV 3W के Electric Version के बारे में जिसको की होने वाले Auto Expo के अंदर सोकेस किया जाएगा और उसके बाद में इस घाड़ी से जुड़ी और भी जानकरिया सामने आ जाएंगी तो मिलते हैं आपसे नेक्ट वीडियो में इस तरह की अपडेट हम आपके लिए लेकर आते रहेते हैं अगर आपको इस तरह की अपडेट पसंद है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन को दबाएं